हेलो दोस्तों, welcome to this channel. Delhi subordinate services selection board की तरफ से एक रिक्रूटमेंट नोटिस इशू हुआ है, जिसमें बहुत सी पोस्टों को लेकर रिक्रूटमेंट जो है वो की जा रही है। तो उसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। सो, इसकी जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो स्टार्ट हो रही है उन्नीस तीन दो हज़ार चौबीस से सत्रह चार दो हज़ार चौबीस तक। तो इस डेट के अंदर आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए वेबसाइट आपको दी हुई है, ये है D S S S B dot Delhi dot G O V dot in. तो यहाँ नंबर ऑफ़ पोस्ट उन्होंने बताई हुई है, कौन सी पोस्ट है, डिपार्टमेंट यहाँ उन्होंने बताया हुआ है। उसके बाद उन्होंने ग्रुप भी बताया हुआ है कौन से ग्रुप की ये पोस्ट है। टोटल वैकेंसीज़ का जो है वो ब्रेकअप यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने। उसी के साथ साथ हम देख लेते हैं यहाँ स्टेनोग्राफर्स के लिए भी कुछ पोस्ट यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर रखी हैं। जैसे 188 पोस्ट जो है वो स्टेनोग्राफर ग्रेड सी के लिए यहाँ दी गई है। और बाकी देख लेते हैं यहाँ Personal Assistant और Personal Assistant हिंदी के लिए भी कुछ पोस्टें जो है उन्होंने रखी हुई हैं। तो ओवरऑल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे 1500 के आसपास जो है वो पोस्ट यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो यहाँ ऑनलाइन करने के लिए वेबसाइट मैंने आपको बता दी, यहाँ आपके सामने है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं हम। यहाँ स्टेनोग्राफर पोस्ट की बात करें तो यहाँ डिपार्टमेंट के अंदर आ रही है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली के अंदर ये स्टेनोग्राफर की पोस्ट आ रही है। तो इसमें उन्होंने वैकेंसीज़ का ब्रेकअप दिया हुआ है। टोटल वैकेंसीज यहाँ 188 है। नीचे हम देख लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने कहा हुआ है कि नीचे दी गई क्वालिफिकेशन में से कोई भी आपके पास एक होनी चाहिए, जैसे यहाँ मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए, यहाँ पे कैम्ब्रिज स्कूल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यूरोपियन स्कूल, ये सब बताया हुआ उन्होंने। इनमें से अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट या डिप्लोमा है तो आप इस जो है पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ स्किल के लिए यहाँ इन्होंने बताया हुआ कि 80 की स्पीड से आपको डिक्टेशन जो है वो दी जाएगी पाँच मिनट के लिए। और आपकी जो टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए वो होनी चाहिए forty words in case of English और थर्टी फाइव वर्ड्स होनी चाहिए इन केस ऑफ हिंदी। यह उन्होंने पे लेवल मेंशन किया हुआ है पच्चीस पाँच सौ से इक्यासी एक सौ तक। और ये ग्रुप सी, ठीक है, ग्रुप सी लेवल फोर की ये पोस्ट है। एज लिमिट यहाँ उन्होंने बताई हुई है कि अठारह से सत्ताईस साल तक आपकी जो है वो एज होनी चाहिए। नेक्स्ट इसी तरह सब पोस्टों के लिए हर एक डिटेल यहाँ पे मेंशन की हुई है, क्वालिफिकेशन क्या है, एक्सपीरियंस कुछ है या कितनी पे स्केल क्या है, एज कितनी है, तो हर चीज़ हर एक चीज़ यहाँ पे उन्होंने मेंशन की हुई है। मैं इसकी इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल JK Shorthand Academy पर इसको पीडीएफ दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो नेक्स्ट हम देख लेते हैं कोई पोस्ट है। उसके बाद यहाँ दूसरी पोस्ट की बात करें Steno एस्पायरेंट्स के लिए, तो ये Personal Assistant की पोस्ट है। डिपार्टमेंट यहाँ पे दिया हुआ है Delhi state industrial and infrastructure development corporation limited. उसके बाद यहाँ टोटल पोस्ट चार बताई हुई हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए। उसी के साथ साथ स्किल के लिए आपको डिक्टेशन जो है वो आपकी स्पीड हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की आपकी स्पीड होनी चाहिए। और ट्रांसक्राइब करने के लिए इंग्लिश में इसको वहाँ पे ट्रांसक्राइब करने के लिए आपको चालीस मिनट का जो है वो टाइम दिया जाएगा।
उसके साथ साथ यहाँ पे लेवल की बात करें तो पैंतीस चार सौ से आपकी जो है यहाँ बेसिक रहेगी और एज लिमिट यहाँ इन्होंने बताई हुई है कि तीस साल तक। अगर आप सेम ही डिपार्टमेंट कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय हैं तो आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन दी जाएगी, पाँच साल की बताई हुई है यहाँ पे। उसी तरह नेक्स्ट हम देख लेते हैं Personal Assistant हिंदी के लिए बताया बताते हैं कि ये डिपार्टमेंट किसके अंदर रहेगा, दिल्ली ट्रांसको लिमिटेड के अंदर ये पोस्ट रहेगी। टोटल पोस्ट यहाँ पे उन्होंने एक बताई हुई है। ग्रेजुएशन यहाँ आपके रहनी चाहिए, क्वालिफिकेशन उसी के साथ स्पीड आपकी होनी चाहिए हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट हिंदी के लिए, ठीक है। और टाइपिंग स्पीड आपकी थर्टी वर्ड्स पर मिनट आपकी होनी चाहिए। उसी के साथ पे स्केल यहाँ इन्होंने बताया पैंतीस चार सौ, जैसे कि ऊपर हमने बात कर ली है। उसी के साथ एज लिमिट यहाँ इन्होंने बताई है कि ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक आपकी होनी चाहिए। और हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अगर है तो यहाँ एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो हंड्रेड जो है वो आपकी एप्लीकेशन फ़ी रहेगी। और बाकी जो कैंडिडेट बिलोंग करेंगे जैसे वुमेन कैंडिडेट होगा या एस सी एस टी, ठीक है, एक्स सर्विसमैन या ये पी डब्ल्यू बी डी इस कैटेगरी हैं तो उनको जो है वो एप्लीकेशन देने की ज़रूरत, एप्लीकेशन फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए फ्री रहेगा। यहाँ इन्होंने एग्जामिनेशन फ़ी स्कीम यहाँ पर बताई हुई है, ये सिक्सटी सिक्स ओब्लिक ट्वेंटी फोर और सिक्सटी सेवन ओब्लिक ट्वेंटी फोर ये पी ए और पी ए हिंदी के लिए पोस्ट है। यहाँ इन्होंने बताया हुआ है कि दो सौ नंबर का जो है वो यहाँ टोटल नंबर जो है दो सौ नंबर का एग्ज़ाम रहेगा, जिसमें आपको दो घंटे दिए जाएंगे, ठीक है। तो हर एक क्वेश्चन जो है वो एक मार्क का होगा, ठीक है। दो सौ क्वेश्चन ही आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। बाकी यहाँ देख लेते हैं क्या ब्रेकअप किया हुआ, जैसे कि जनरल अवेयरनेस जो है वो चालीस नंबर की रहेगी, उसी तरह ये भी चालीस, अर्थमेटिक चालीस और ये भी चालीस रहेगा, और इसी तरह इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन भी चालीस रहेगी। तो टोटल आपका जो है दो सौ क्वेश्चन रहेंगे दो सौ मार्क्स के। उसी तरह Steno की बात करें, जो पहली पोस्ट थी हमारी, उसके लिए ऑलमोस्ट सेम ही है, दो सौ टोटल मार्क्स रहेंगे, दो घंटे का पेपर रहेगा। लेकिन यहाँ पे ब्रेकअप में थोड़ा चेंज किया हुआ है, वहाँ चालीस का था और यहाँ पे पैंतीस मार्क के जो उन्होंने रखा हुआ है। और लास्ट इसमें एक और ऐड किया हुआ है, basic familiarity with computers, internet, social media and office automation, ये एक्स्ट्रा ऐड किया हुआ है जो कि पच्चीस मार्क्स का यहाँ रहेगा। और देख लेते हैं अगर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ रह गई है तो। यहाँ नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो ये उन्होंने बताया होगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की जो है वो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहेगी। और कुछ देख लेते हैं। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थी, फिर भी आपकी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। I will definitely solve. So thank you and have a nice day.